अपराधियों की वो जोड़ी जिनके नाम विशेषण में तब्दील हुए, किडनैपिंग का वो केस जिसे सॉल्व करने के लिए खुद प्रधानमंत्री टेंशन में आ गए, एक केस जिसने भीड़ का वो गुस्सा देखा कि विदेश मंत्री का कुर्ता लहूलुहान हो गया, एक केस जिसके लिए भीड़ से सिर्फ एक आवाज उठी, फांसी। ये कहानी है रंगा और बिल्ला की। शायद ही कोई हो जिसने नाम न सुना हो। आज आपको सुनाएंगे उस केस की कहानी जिसने रंगा बिल्ला को इस देश की सबसे कुख्यात अपराध जोड़ी बनाया। नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं Tarikh. ये घटना है साल उन्नीस सौ अठहत्तर के छब्बीस अगस्त की। धौला कुआं दिल्ली में है। ऑफिसर एनक्लेव के एक घर में शाम का इंतजार हो रहा था। घर में दो लोग मौजूद थे, मदन मोहन चोपड़ा जो नेवी में थे और उनकी पत्नी रोमा चोपड़ा। दोनों एकटक घड़ी देख रहे थे। उन्हें आठ बजने का इंतजार था। आठ बजे रेडियो खुला और उसमें एक आवाज आई, लेकिन ये वो आवाज नहीं थी जिसका दोनों को इंतजार था। चोपड़ा दंपत्ति के दो बच्चे थे, गीता और संजय चोपड़ा। गीता की उम्र साढ़े सोलह साल थी, खेलने, वेस्टर्न म्यूजिक और नाचने की शौकीन। जीसस एंड मेरी कॉलेज में सेकेंड ईयर में कॉमर्स पढ़ती थी। भाई संजय छोटा था, चौदह साल का। उसका सपना पिता की तरह नेवी में जाने का था। मॉडर्न स्कूल में दसवीं का छात्र था और गजब का बॉक्सर था। दोनों शाम के सवा छह बजे घर से निकले थे। उन्हें संसद मार्ग स्थित ऑल इंडिया रेडियो के दफ्तर पहुंचना था और वेस्टर्न गानों के एक प्रो, फरमाइशी प्रोग्राम इन the groove में हिस्सा लेना था। तय हुआ था कि प्रोग्राम पूरा होने के बाद नौ बजे उनके पापा उनको वापस घर के लिए पिक करते, लेकिन जब आठ बजे मदन चोपड़ा को उनकी आवाज रेडियो पर नहीं सुनाई दी तो वो चिंतित हो गए। उन्हें लगा शायद प्रोग्राम रद्द हुआ होगा। मदन मोहन सीधे ऑल इंडिया रेडियो पहुंचे, बच्चों को खोजा, लेकिन वो वहां मिले नहीं। पता चला कि बच्चे रिकॉर्डिंग के लिए आए ही नहीं। मदन मोहन वापस घर पहुंचे, बच्चे घर पे भी नहीं थे, नहीं उनका कोई फोन ही आया था। ठीक इसी समय कुछ और भी हो रहा था। शाम छह पैंतालीस के आसपास नॉर्थ दिल्ली पुलिस के सेंट्रल कंट्रोल रूम में एक फोन आया। फोन करने वाले भगवान दास थे। उन्होंने पुलिस को बताया कि बंगला साहब गुरुद्वारे से नॉर्थ एवेन्यू की तरफ जाते हुए उन्होंने एक कार देखी, नींबू के कलर की एक फियाट, जिसकी पिछली सीट में दो लड़का लड़की बैठे थे और लड़की मदद के लिए चिल्ला रही थी। भगवान दास ने पुलिस को गाड़ी का नंबर बताया, M R K eight nine three zero. इससे कुछ देर बाद राजेंद्र नगर पुलिस थाने के ड्यूटी ऑफिसर हरभजन सिंह के पास एक ऐसी ही शिकायत आई। तेईस साल के इंद्रजीत सिंह डी डी ए में जूनियर इंजीनियर थे। शाम साढ़े छह बजे के करीब लोहिया अस्पताल के पास एक तेज रफ्तार कार उनके स्कूटर के पास से गुजरी। गाड़ी में दो लोग आगे बैठे हुए थे और एक लड़की के चीखने की आवाज आ रही थी। इंदर ने कार का पीछा किया। चौराहे पर कार धीमे हुई तो उन्होंने कार के पास जाकर पूछा, क्यों भाई, क्या हो रहा है? उन्होंने गाड़ी के अंदर झांक कर देखा, अंदर एक लड़का अपने खून में भीगी शर्ट और कंधे की ओर इशारा कर रहा था। लड़की कार के ड्राइवर के बाल खींच रही थी। ड्राइवर का एक हाथ स्टीयरिंग पर था और दूसरे हाथ से लड़की को वो मार रहा था। शंकर रोड तक इंदर ने गाड़ी का पीछा भी किया, तभी भीड़ बढ़ी। ड्राइवर ने गाड़ी दौड़ा दी और लाल बत्ती तोड़कर भाग गया। इंद्रजीत ने पुलिस को बताया कि कार मस्टर्ड कलर की थी और उसका नंबर था H R K eight nine three zero. दोनों शिकायतों और गाड़ी का नंबर होने के बावजूद पुलिस एक्शन लेने से कतराती रही और उधर वक्त निकलता रहा। सब बातों से अनजान कैप्टन चोपड़ा अपने बच्चों को ढूंढने के लिए जी तोड़ कोशिश में लगे थे। उनके नेवी के दोस्त मदद के लिए आगे आए। धौलाकुआं थाने में बच्चों की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई गई। रात सवा दस बजे के करीब पुलिस की गाड़ी उनके घर पहुंची। दोस्तों के घर से लेकर अस्पतालों और रेस्टोरेंट्स तक बच्चों को तलाशा गया, लेकिन वो नहीं मिले। पुलिस के तीस से ज्यादा गाड़ियां, एक सौ चालीस पुलिस वाले और ढेरों नेवी ऑफिसर्स बच्चों को सारी दिल्ली में खोजने लगे। कैप्टन चोपड़ा को पता चला कि इंदर नाम के एक आदमी ने दो बच्चों को शंकर रोड के पास देखा था। उस इलाके के पास से एक रिज थी। पुलिस ने रिज में तलाशी शुरू की। हल्की पहाड़ी। भारी बरसात के बीच रात ढाई बजे तक पुलिस रिज में ढूंढती रही, लेकिन बच्चों का पता नहीं चला। मतलब दिन दहाड़े दो बच्चों की किडनैपिंग हुई, वो भी एक नेवी कैप्टन के परिवार से। कैप्टन नेवी के हैं, आर्मी के कैप्टन से कहीं सीनियर पद होता है नेवी का कैप्टन। खैर, पद कैसा भी हो, बच्चों की गुमशुदगी की बात थी, इसीलिए तमाम आसपास के राज्यों के पुलिस को सूचित किया गया। सत्ताईस और अट्ठाईस अगस्त को आगरा, मथुरा और हरियाणा तक सर्च पार्टीज भेजी गईं। अट्ठाईस तारीख को दिल्ली पुलिस के कमिश्नर जे एन चतुर्वेदी ने बच्चों या किडनैपर्स का सुराग देने वाले के लिए दो हज़ार के इनाम की घोषणा की, लेकिन तीन दिन गुजरने के बाद भी बच्चों के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई। अब सवाल यह था कि बच्चे और कार गए तो कहां, वो भी राजधानी दिल्ली से। पुलिस के पास कार का नंबर था। कार के मालिक को खोजने के लिए पुलिस ने ट्रांसपोर्ट विभाग की मदद ली। पता चला कि कार पानीपत में रहने वाले किसी रविंदर गुप्ता की है। पुलिस पानीपत गई। रविंदर गुप्ता के पास H R K eight nine three zero number की एक कार थी, लेकिन न तो उसका मॉडल फियाट था, न उसकी हालत ऐसी थी कि वो दिल्ली तक पहुंच सके। पुलिस को समझ आ गया कि जिस गाड़ी का वो पीछा कर रहे हैं, जिसे खोज रहे हैं, उस पर फर्जी नंबर प्लेट लगी थी। पुलिस को कोई रास्ता समझ नहीं आ रहा। कैप्टन चोपड़ा और उनकी पत्नी किसी अनहोनी की आशंका में थे और उनतीस अगस्त को यह आशंका सच साबित हो गई। उनतीस अगस्त के दिन एक चरवाहे को रिज में घूमते हुए एक लड़की की लाश दिखाई दी, जो सड़क से सिर्फ पांच मीटर की दूरी पर पड़ी थी। चरवाहे ने पुलिस को बताया। पुलिस वाले रिज तक पहुंचे। लड़की की लाश से कुछ पचास मीटर दूर एक लड़की की भी लाश थी। चोपड़ा दंपत्ति को शिनाख्त के लिए बुलाया गया। ये गीता और संजय ही थे। दोनों की लाश अपने घर से लगभग चार किलोमीटर दूर मिली। संजय के पास अब भी सत्रह रुपए पड़े थे। गीता की उंगली में उसकी चांदी की अंगूठी थी, जिससे पता चलता था कि किडनैपिंग लूट के इरादे से नहीं हुई थी।
पुलिस तहकीकात शुरू करती इससे पहले ही मामले ने राजनीतिक तूल पकड़ना शुरू किया। अगले रोज लोकसभा में इस केस को लेकर खूब हंगामा हुआ। राजधानी की बात थी वैसे भी, शेम शेम के नारे लगे। राज्यसभा में प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के इस्तीफे की मांग हो गई। प्रधानमंत्री के ऊपर प्रेशर इस कदर था कि उन्होंने स्वयं इस मामले में दखल देकर अपराधियों को जल्द से जल्द पकड़ने का ऑर्डर जारी कर दिया और पुलिस तहकीकात में लग गई, जो कि पहले ही ये काम कर भी रही थी। इकतीस अगस्त को पुलिस को मजलिस पार्क इलाके में एक कार मिली। कार का मॉडल वही था जो चश्मदीदों ने बताया, लेकिन उसका नंबर दूसरा था, D H D seven zero three four. Police ने कार की छानबीन की तो पता चला कि ऐसी एक और गाड़ी अशोका होटल के सामने से चोरी हुई थी। उसके मालिक का नाम अशोक शर्मा था। अशोक ने छह हफ्ते पहले ही कार को खरीदा था। उनके पास कार की चाबियां भी थीं। पुलिस ने इस चाबी से कार को खोला तो वो खुली भी। अंदर स्टीरियो और स्पीकर गायब थे। कार में कुत्ते की चेन और कई ब्लेड्स मिली। दो नंबर प्लेट्स भी मिली, जिसमें से एक असली थी। कार के सफेद ग्रिल को बदलकर काला कर दिया गया था। बाद में फोरेंसिक वालों ने कार की खोज खबर ली तो उससे सिगरेट के टुकड़े, बालों के गुच्छे और खून के धब्बे भी मिले। कार के मैट पर जो मिट्टी मिली वो उस रिज वाली जगह से मेल खाती थी जहां दोनों लाशें मिली। पुलिस को कार मिल गई थी, लेकिन गुनहगारों का अब तक कोई निशान था नहीं। दूसरी तरफ यह मामला आए दिन सुर्खियां बना रहा था। दिल्ली में छात्र सड़क पर थे। पुलिस कमिश्नर के घर के बाहर नारे लगाए गए। प्रदर्शनों में सबसे ज्यादा भीड़ थी बोट क्लब के पास, यानी संसद के पास, लुटियंस में। यहां छात्रों से बात करने के लिए आए तत्कालीन जनता पार्टी की सरकार में विदेश मंत्री रहे अटल बिहारी वाजपेयी। मामला ऐसा बिगड़ा कि पत्थरबाजी हो गई। एक पत्थर वाजपेयी को भी लगा और उनका कुर्ता खून में भीग गया। उनके माथे में बाईं तरफ चोट आ गई, हड्डी में घाव हुआ और पांच उनको टाके आए। वाजपेयी उस दिन सिर में पट्टी बांधे लोकसभा में पहुंचे। इसके अगले ही दिन से सी बी आई ने क्राइम ब्रांच से मामले को हाथ में ले लिया। सी बी आई की तहकीकात में शक की सुई कुछ लोगों की तरफ घूमी। एक बात सामने आई कि कुछ समय पहले नेवी की एक कमेटी ने कुछ सैनिकों को सजा सुनाई थी। वजह यह थी कि वो कुछ स्मगलर्स की हेल्प करते पकड़े गए थे। मदन मोहन चोपड़ा भी उस कमेटी के अहम सदस्य थे। इसी प्रकार गीता चोपड़ा का झगड़ा एक फौजी अफसर के बेटे से हुआ था। हो सकता था कि इन दो पार्टीज में से किसी ने बदला लेने के मकसद से इस घटना को अंजाम दिया हो। आठ सितंबर की तारीख, मामले के दो हफ्ते हो चुके थे, लेकिन पुलिस के पास कोई पुख्ता सुराग नहीं था। मामला मुश्किल भी होता जा रहा था। तभी किस्मत ने इस केस में पुलिस का साथ दे दिया। आठ सितंबर के रोज एक घटना हुई। आगरा के पास से गुजर रही कालका मेल में दो लोग चढ़े। जिस डिब्बे में ये लोग चढ़े थे वो आर्मी के लिए रिजर्व था। सैनिकों ने सवाल जवाब किया तो दोनों भिड़ लिए। अब जवानों के हाथ उनको मारी खानी पड़ी, उनसे कहां जीतते। उसके बाद भी दोनों की हेकड़ी गई नहीं। बाकायदा एक नकली बंदूक दिखाकर दोनों जवानों को डराने लगे। कुछ ने देखा कि डिब्बे में कुछ जवान सिख हैं, उन्हें देखकर दोनों बोले कि अरे हम भी तो पंजाबी हैं, हम लड़ क्यों रहे हैं।
इसके बाद दोनों ने आपस में फुसफुसान शुरू कर दिया। दोनों आपस में मराठी में बात करने लगे। एक दूसरे से कह रहे थे कि इनकी राइफल छीन लेते हैं। तब वहां कुछ जवान ऐसे भी थे जो मराठी जानते थे। मराठी जानने वाले कुछ फौजियों ने दोनों की बात सुन ली। एक फौजी अफसर ने पाया कि उसने उनका चेहरा किसी अखबार में देखा है। पुलिस उनकी तलाश में भी थी। दोनों को रस्सी से बांधकर फौज ने पुलिस को दे दिया। पुलिस ने इनसे अलग अलग पूछताछ की। दोनों रंगा और बिल्ला नाम के कुख्यात अपराधी थे और इससे पहले भी अपराध कर चुके थे। रंगा का असली नाम कुलजीत सिंह था। वो पहले ट्रक ड्राइवर हुआ करता था और बाद में मुंबई चला गया, तब बंबई था। टैक्सी चलाने लगा। श्याम सिंह नाम के आदमी ने उसे बिल्ला से मिलवाया, ये कहकर कि ये जाना माना क्रिमिनल है और उसने दो अरब लोगों को मारा है, कैसे भी नंबर दिया होगा। खैर, बिल्ला का असली नाम जसबीर सिंह था। दोनों ने मुंबई में कुछ घटनाओं को अंजाम देने के बाद दिल्ली का रुख किया। संजय और गीता को किडनैप करने के पीछे दोनों का मकसद पैसे की उगाही करना था, लेकिन जब दोनों को एहसास हुआ कि गीता और संजय के पिता फौज में हैं, नेवी में, तो दोनों ने बच्चों की हत्या कर डाली। रंगा और बिल्ला पर मुकदमा चला। पूरे देश में इस मामले को लेकर आक्रोश था। कई लोग थे जो फांसी की मांग कर रहे थे। अदालत ने भी इस अपराध को फांसी के लायक माना। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उन्यासी को हाई कोर्ट ने फांसी के फैसले पर अपनी मुहर लगा दी। रंगा और बिल्ला सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, लेकिन यहां से भी कोई राहत नहीं मिली। दोनों को राष्ट्रपति से भी माफी नहीं मिली। तब यह केस पूरे देश में चर्चा का केंद्र बना हुआ था। आए दिन अखबार में रंगा बिल्ला की खबरें चलती। केस को लेकर कई कयास भी लगे। मसलन ट्यूसडे पोस्ट नाम से एक टैबलॉइड के पब्लिशर और एडिटर रंगा बिल्ला की गिरफ्तारी के बाद पुलिस के पास पहुंच गए। दोनों अग्रिम जमानत लेना चाहते थे। दोनों का दावा था कि गीता और संजय की हत्या रंगा बिल्ला ने नहीं, किसी और ने की है। दोनों ने बताया कि इसके पीछे एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर का बेटा और एक सेना के बड़े अफसर का बेटा है। दोनों के मुताबिक वी I P लोगों ने बिल्ला को हायर किया था। दोनों ये भी कहते रहे कि हमने रंगा बिल्ला को पकड़ने वाले जवानों में से एक जवान का भी इंटरव्यू लिया था, जिसमें उसने बताया कि उनको तो वो लोग अपने साथ मुंबई से साथ लाए थे। इस एंगल ने पूरे केस में बहुत सनसनी मचाई, लेकिन अंत में इसका खास असर पड़ा नहीं। रंगा और बिल्ला फांसी का इंतजार कर रहे थे। इस दौरान इस केस से जुड़ा एक और फैसला दिया गया, जिसे भारत के इतिहास में एक लैंडमार्क जजमेंट माना जाता है। हुआ ये कि कुछ पत्रकार फांसी से पहले रंगा और बिल्ला का इंटरव्यू करना चाहते थे। सरकार ने इसकी इजाजत नहीं दी। पत्रकार कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में पत्रकारों के समर्थन में फैसला दिया, जिसके बाद भारत के इतिहास में पहली बार सजा याफ्ता कैदियों का इंटरव्यू हुआ, वो भी जेल में। रंगा ने पत्रकारों से बात करने से इनकार कर दिया, जबकि बिल्ला बार बार यही कहता रहा कि वो बेगुनाह है। अंत में इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बयासी को रंगा और बिल्ला को तिहाड़ जेल में फांसी दे दी गई। Tarikh के इस एपिसोड के लिए रिसर्च की थी हमारे दो साथियों ने, कमल और आशीष, और ये रिसर्च हैविली रिलाई करती है इंडिया टुडे मैगजीन के तमाम एडिशंस पर। इस वीडियो को रिकॉर्ड किया है जतिन ने, और आप देखते रहिए the Lallantop.